हलो अच्चो, गुड मॉर्निंग, आज हम पड़ेंगे हिंदी सेकेंड में सेकेंड लेसन, वर्ण ये मात्राई, वर्ण भाषा की वह सबसे छुटी एकाई या दोनी हैं जिसके ओर टुकड़े नहीं किये जा सकते, बोलते समय हमारे मुख से कुछ दोनिया निकलती हैं, ये दोनिया ही वर्ण कालाती हैं, यहां आपके सामने तीन पिच्चर दिये हुए, चुहा, मटर और सेब, उपर दिये गए चित्रों के निचे लिखे शब्दों को देखिए, ये सभी शब्दा कई दोनियों के मिलने से बने हैं, जैसे चुहा, चुहा में हैं आपके च, प्लस उ, प्लस ह, प्लस आ, इसमें च और ह, दोनों हलन्ते, मटर, म, प्लस अ, प्लस ट, प्लस अ, प्लस र, प्लस अ, मटर, इसमें म, ट और र, हलन्त वरने, सेब, स, प्लस ए, प्लस ब, प्लस अ, सेब, इन दोनियों के और टुकडे नहीं किये जा सकते, अतो इने अक्षर भी कहते हैं वरणों को लिखने का एक निष्टित क्रम होता है क्रम से दिये गए वरणों के समुहों को वरण माला कहते हैं हिंदी के वरणों को दो भागों में बाटा गये कौन-कौन सा स्वर और व्यनजन सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्वर स्वर जिन वरणों को बोलते समय हमारे मुह से हवा बिना किसी रुकावट के मुह से बाहर निकल जाती है उन्हें स्वर कहते हैं मतलब जिन शब्दों को हम बोलते हैं और आसानी से बोल लेते हैं बिना किसी मात्रा के या बिना किसी रोक के हवा हमारी मुख से बाहर निकलती हैं, उसे हम स्वर कहते हैं, हिंदी भाषा में निम्नलिकित ग्यारा स्वर हैं, कौन-कौन से अ, आ, इ, ई, उ, उ, री, ए, अ, ओ, और ओ, ये हिंदी भाषा के स्वर हैं, स्वरों के साथ प्रयुक प्रयूक्त होने वाले वर्ण, कुछ वर्ण ऐसे हैं जो ना तो स्वर में आते हैं और न वियनजन में, फिर भी वो हम उसको प्रयूक्त करते हैं, कहां पे स्वरों के साथ ही प्रयूक्त होते हैं, ये ना तो पूर्णत स्वर हैं और नहीं वियनजन, ये अयोग वाह कहलाते ह क्या क्या लाएंगे, अयो, वाह, ये तीन है, कितने हैं, तीन, अ, अम, अ और अह, आगे हैं आपके, अनुस्वार, क्या हैं, अनुस्वार, अम, इसे क्या कहते हैं, अनुस्वार, अम को कहते हैं, अनुस्वार, और अम को लिखते कैसे हैं, तो आपके सामने लिखा हुआ, वर्ण के उपर इसको लिखते हैं इसका उच्चारन नाक से होता हैं जिसे बंदर, जंगल, मंज, आदी अनुस्वार का उच्चारन हम नाक के द्वारा करते हैं इसे अनुनासिक कहते हैं इसका उच्चारन मुह और नाक से होता है इसे चंद्रबिंदु भी कहते हैं अनुस्वार को चंद्रबिंदु भी कहते हैं जैसे चांद, मा, काच, अंगुठी, आदी अह, इसे विसर्ग कहते हैं अह को विसर्ग कहते उसका उच्चारण अह होता है जैसे पुनह, प्रातह, अतह, आदी आगत स्वर किसे कहते हैं उसको हम O पढ़ते हैं दुसरी भाषा के प्रभाव से जो स्वर हिंदी में प्रयुक किये जाते हैं वे आगत स्वर कहलाते हैं अंग्रेजी भाषा के प्रभाव से आए ओ को मात्रा के रूप में प्रयोग किया जाता हैं, जैसे हॉल, कॉल, डॉक्टर, कोफी, आदि. व्यंजन, आगे हम पढ़ेंगे व्यंजन, जीर्ण वरणों को बोलते समय हवा, जीब, होट, ओठ, दाथ, आदि को छूते हुए, मुख से बाहर आती हैं, उन्हें व्यंजन कहते हैं, व्यंजनों को बोलने के लिए हमें स्वरों की साहता लेनी पड़ती हैं, सभी व्यंजनों में अ स्वर मिला होता हैं, इन्हें स्वरों के बिना लिखा तो जा सकता हैं, पर बोलने में कठी नहीं होती हैं, स्वर के बिना व्यंजन हलंद के साथ लिखा जाता हैं, इसकी संख्या 33 हैं, व्यंजनों की संख्या कितनी हैं, 33, और स्वरों की संख्या पह बाटा जाता हैं। व्यन्जुनों को सात वर्गों में बाटा गया है। अगे हम पड़ेंगे सयुक्त वर्गों मतलग दो अलग अलग वर्ण मिलते हैं और नयावर्ण बनते हैं। अब हमने अभी तक जो पड़ा उसमें से मैंने कुछ क्वेशन अंसर बनाएं। तो सबसे पहले आपके वर्ण किसे कहते हैं। वर्ण भाशा की वर्ण सबसे छोटी इकाई या दोनी हैं जिसके ओर टुकडे नहीं किये जा सकते। सवर किसे कहते हैं। जिन वर्णों को बोलते समय हवा बिना रुकावट के मुह से बाहर निकल जाती हैं। उन्हें स्वर कहते हैं। व्यंजन किसे कहते हैं। जिन वर्णों को बोलते समय हवा जीब ओठ आदी को छूते हुए मुख से बाहर आती हैं। उन्हें व्यंजन कहते हैं। स्वयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं। स्वयुक्त व्यंजन दो भिन्न व्यंजन एव स्वर के मेल से बनते हैं। यह प्कुनों बुका